चिडियाघर के अंदर आज एक वाइट टाइगर ने हमला किया लोकल टूरिस्ट था हमले के दोराण जो चश्मदी थे बिटू उसमक्त चिडियाघर के अंदर मौझूद थे बिटू क्या देखा आपने कितनी बज़े काई मामला है और किस ने हमला किया यह एक वज़े का मामला है यह चिडियाघर को जब देख रहेते सब देखते समय गिरील के पार वो जहाक रहता जसकते समय वह वह गिर गया गिनने के वाद में वाइट टाईगर दो मिंट बार वां आया दस मिंट तक महा थमा रहा उसको छेड़ा नहीं इसको पंजा तुन आप्लत 你 Inspirm करके धिशोपय में उसको नुम जाइब見て ढोल ठाकर मारा मानने के बाद में उस्चने के बाद में फिर पंजा ठाक वाहिशने के बाद में फिर उसको शॉपरन, में ले गया लेने के बाद में जब शिकोटी ने हला ये करा तो फिर एक साइड को अलग को ले गया उसको महीं घुमाता रहा हुआ नाड खतम कर दिना तोड़ दी उसने जिसके उपर हमला हुआ था क्या वो लोकल टूरिस्ट हा कौन था वो शक्स करीब कितनी उमर होगी उसक वाइट पहरागी ती विलेक पैंट थी और वो यह इतर नोकल बंदा था जिसक्त हमला हुआ क्या जो वाइट टाइकर था जाल के अंदर बंद था और यह जो जिस शक्स के उपर हमला किया है यह कहां से उसे जाक रहा था यह जो यह जंगल सा था जो जिसमें होता है दिसे देखते हैं Rail लग रही है उस्में जागते समय उसकी इतनी उचाही होगी जादा नहीं है तो वह उसमें जागते वह गिर गया हूँ जब उपने क्या जो आपकी वीडियो पर किसी ने कुछ नी कर और पबलिक को अगेला था जो आया था या उसके साथ और भी लोग थे बिलकुल अकेला था वह जो चश्मदीद हैं बिट्टू नाम इनका बताया जा रहा है बिट्टू का ये कहना है कि वहाँ पर जो जंगल था चड़ियागर के अंदर वहाँ पर एक तरफ गड़ा था और उस गड़े के अंदर करीब जैसा की पुलिस से बात हुई है करीब 25 से 30 साल उस शक्स की उमर है वो अचानक से वहाँ पर गिर गया और करीब 15 20 मिनट बाद जो की बताया जा रहा है वाइट टाइगर रहा है वो आया और उस ने उस शक्स के ओपर हमला की अ, हलाकी ये बताया जा रहा है कि पहले जो टाइगर था उसने हमला नहीं किया उसके उपर जब पत्थर फैके काफी गंबीर हालत उसकी बताई जा रही है जो लोकल लोग हैं जो चश्मदीद हैं उनका ये भी कहना है कि इतनी बुरी तरीके सामला किया गया था